नमस्ते, wow creation चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं बात करूँगी कि स्टडी टिप्स, यानी कि बच्चों को हम घर पर किस तरह से पढ़ाएँ कि बच्चे अच्छे से पढ़ पाए। तो इस टॉपिक को हम आगे बढ़ाएँगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको सारे वीडियो मिल सके। छोटे बच्चे होते हैं, उनको पढ़ाना हमारी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी, लेकिन हम पेरेंट्स को बिल्कुल हार नहीं माननी हुई। कई पेरेंट्स का कहना होता है कि ये तो मुझसे पढ़ता ही नहीं है या पढ़ती ही नहीं है या ये तो मेरी बात सुनता नहीं है। तो इस तरह मैंने बहुत सारी ऐसी बातें मतलब सुनती हूँ मैं कि हाँ मतलब ऐसा भी कुछ होता है। लेकिन कोई बच्चे कई पेरेंट्स बोलते हैं कि ये मेरे पास बैठ के पढ़ाई नहीं करता है, तो छोटे छोटे बच्चों को ट्यूशन क्लास या कहीं पे भी ऐसी जगह डाल देते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, आजकल कोचिंग क्लास भी आप डाल सकते हो क्योंकि बच्चों को पढ़ाना भी कोई छोटी बात नहीं है, आप ट्यूशन में भी डाल सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पे कुछ टिप्स बता रही हूँ, अगर आप वो टिप्स अगर आजमाते हैं तो आपको शायद कुछ फायदा हो, आपके बच्चे आपकी बात सुनने लग जाए, वो शायद पढ़ाई में इंटरेस्ट रखने लग जाए, या फिर वो आगे होके आपको बोले कि मम्मी चलो पढ़ाई करें। तो ये कुछ मेरे टिप्स है, मेरा एक्सपीरियंस है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लास्ट तक जरूर देखिए। जब भी आप बच्चे को पढ़ाने के लिए बैठे तो सबसे पहले एक बात ध्यान रखिए कि आप पूरी तरह फ्री हो। कई बार क्या होता है कि हम अपने मोबाइल में रहते हैं या फिर हम हमारा किचन में कुछ भी हमने चढ़ा दिया है जैसे खाना पकाने के लिए, और फिर हम बच्चों को लेके बैठे हैं और फिर बच्चे को बोलते हैं दो मिनट तो रुक, मैं आती हूँ अभी। तो कई बार ऐसा होता है कि बच्चे उससे एकाग्रचित होकर पढ़ाई नहीं कर पाते हैं और वो भी डिस्टर्ब होते रहते हैं। इस बात का आप जरूर ध्यान रखें कि जब भी आप आपके बच्चों को पढ़ने के लिए बिठाए या आप उसके साथ बैठे पढ़ाने के लिए, तो ये बात जरूर ध्यान रखें कि आप भी उस टाइम पूरी तरह फ्री हो, क्योंकि बच्चे ये कहें देखेंगे कि अगर आपकी मम्मी मोबाइल चला रही है या बच्चे का पापा अगर मोबाइल में बात कर रहे हैं तो बच्चा पढ़ेगा नहीं, बल्कि उसका माइंड उसी तरह हो जाएगा कि पापा का या मम्मी का मन मुझे पढ़ाने में नहीं लग रहा है तो मैं मस्ती करूं। तो अपने आप को आपको इस तरह से करना है कि आपको पूरी तरह फ्री होना है, आपके मोबाइल को आपको साइड में रखना है। आप कितना भी इम्पोर्टेंट काम कर रहे हो, आपको पढ़ाने के टाइम पे बिल्कुल फ्री होकर बच्चे के साथ बैठना है। तो ये मेरा फर्स्ट टिप है, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप ये करके देख सकते हैं। दूसरा टिप्स ये है कि अगर आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं तो उससे खेल खेल में पढ़ाए, उस पर ज़ोर ज़बरदस्ती, गुस्सा और थप्पड़ से उसे पढ़ाई मत करवाइए। क्योंकि आप जब उसे खेल खेल में पढ़ाई कराएँगे तो उसको पढ़ाई में मज़ा आएगा, उसको इंटरेस्ट आएगा कि हाँ मतलब मुझे अच्छा लग रहा है। आप उसे कोई सा भी टॉपिक दे दीजिए कि आज तुझे इस टॉपिक पर पढ़ना है। जैसे कोई सब्जेक्ट ले ली, उस सब्जेक्ट का कोई लेसन ले लिया, उस लेसन में से आप बोल दीजिए कि कुछ मुझे स्पेलिंग याद करके बता, कुछ मुझे इसके क्वेश्चन आंसर याद करके बता, या कुछ भी कुछ भी आप टॉपिक दे दीजिए बच्चे को, आप देखेंगे कि वो अच्छे से कवर उसको कर पाएगा। और अगर आप बोलेंगे, मैं तुझे एक साथ पूरा पूछूँगी तो वो कभी भी उसको याद नहीं कर पाएगा। वो माइंड से डिस्टर्ब हो जाएगा कि मुझे पूरा याद करना है। पहले तो वो ये चीज़ सोच लेगा कि मुझे इतना याद करना है। तो उसे टुकड़ों टुकड़ों में बांट करके उसे याद करवाइए। आप देखेंगे कि बच्चा अच्छे से पढ़ रहा है। क्योंकि बच्चे को, और फिर हाँ जब बच्चा पढ़े तो उसे ये भी बोले कि जब तुमने ये टॉपिक कंप्लीट कर लिया तो मैं तुम्हारे साथ कुछ गेम खेलूँगी या तुम्हें थोड़ी देर के लिए खेलने दूँगी, तुम्हें जो चाहे वो करने दूँगी। तो इस तरह से आप देखेंगे कि बच्चे का मन पढ़ाई में लग जाएगा और वो आराम से उस चीज़ को बर्डन फील करके नहीं, बल्कि उसको एंजॉय करके उस चीज़ को याद करेगा। तो ये मेरा सेकंड स्टडी टिप हुआ। थर्ड स्टडी टिप ये है कि जब भी आप बच्चों को पढ़ाए, अगर बच्चा पढ़ाई कर रहा है और फिर उसको बोले कि तुम जो जो चीज़ तुमने याद करी है, उसी चीज़ को तुम्हें एक बार लिखना है, फिर उसे बंद करके दो बार उसे बोलना है, जिससे कि वो अच्छे से याद हो जाए। और फिर आपको उसे देखना भी है कि बच्चे ने ऐसा कुछ किया है या नहीं। जब पहले उसे पढ़ना है, अच्छे से याद करना है, फिर उसे लिखना है, उसके बाद नोटबुक बंद करके उसे दो बार बोलना है। अगर आप चाहो तो आप खुद उसका सुन सकते हो या फिर वो खुद ही उसको रिकॉर्ड कर सकता है। तो इस तरह से भी अगर आप करेंगे तो वो भी एक बहुत ही अच्छे से पढ़ाई का टिप है। इस टिप से, इस टिप्स को अपना के भी आपका बच्चा अच्छे से पढ़ाई कर सकता है। नेक्स्ट टिप ये है कि आप उसे ये कहिए कि जो चीज़ आप पढ़ रहे हो बेटा, उस चीज़ को मैं एक बार पूछूँगी या मैं उसका पेपर बना के दूँगी। जितना बच्चे ने पढ़ा है उस चीज़ का आप एक पेपर बना दीजिए और इसका टेस्ट लेते रहिए, जिससे कि बच्चा को माइंड में ये रहेगा कि मतलब मैं ये पढ़ूँगा तो मम्मी मेरा टेस्ट लेगी और वो टेस्ट लेगी तो फिर मुझे कुछ आया या नहीं आया तो शायद डांट पड़ेगी। तो वो अपने आप उस चीज़ को पढ़ेगा और छोटा छोटा पीस उसको जैसे थोड़ा थोड़ा उसको याद करने के लिए दिया तो वो अच्छे से कर पाएगा। जैसे आपने थोड़ा सा पढ़ाया, उसको अच्छे से सिखाया और फिर उसका टेस्ट ले लिया तो बच्चा पूरी तरह उसको याद कर पाएगा और उसे बिल्कुल भी भूलेगा नहीं। ये टिप्स आप ज़रूर आजमा के देखिए। नेक्स्ट टिप ये है कि हमेशा पूरे वीक के अंदर आप एक ऐसा टाइम टेबल सेट कर लीजिए कि मैं तेरा जैसे लास्ट के दिन जैसे सैटरडे हुआ या संडे हुआ, मैं जितना भी मैंने पूरे सप्ताह में पढ़ाया है, उसका एक टेस्ट पेपर लूँगी और वो पेपर आप पहले से ही बना दीजिए। और उस पेपर को, उस पेपर के थ्रू आप उसको बोलिए कि तुम्हें इस पेपर को सोल्व करना है। जो क्वेश्चन तुम्हें पहले आते हैं, उनको पहले करना है और जो नहीं आते हैं, उनको याद करके करना है। इस तरह से बच्चा क्या करेगा, उस पेपर को करने में अपना ध्यान लगेगा, उसकी राइटिंग भी सुधरेगी और वो मतलब अच्छे से पेपर कर पाएगा। तो ये टिप्स आप ज़रूर आजमाइए, बहुत अच्छा टिप्स है। नेक्स्ट टिप मेरा ये है कि जब भी बच्चा पढ़े और बीच में अगर पढ़ते पढ़ते बोले मैं थोड़ा सो जाऊँ तो इसमें कोई बुराई नहीं है। कई बार हमारा माइंड कुछ चीज़ें याद करने के बाद थोड़ा ब्रेक माँगता है तो इसलिए उसे थोड़ी देर सोने दे, उसे डांटे नहीं कि तुम सो क्यों रहे हो, और वो उसको ये बात बोले कि इतना तुमने याद किया है, तुम सो जाओ, लेकिन सोकर उठने के बाद मैं तुमसे ये पूछूँगी। और आप जब वो पूछोगे तो उसको वो याद रहेगा, क्योंकि उस टाइम आपका माइंड उस चीज़ को अंदर पूरी तरह से स्टोरेज कर लेता है, उसका पूरा स्टोर कर लेता है वो। तो इस तरह से आप ये भी टिप अपना सकते हैं। नेक्स्ट टिप ये है कि जब आपका बच्चा पूरा दिन उसे पढ़ने के लिए मत बिठाइए, जैसे पूरा ही आप बोलोगे तीन घंटे तक कंटिन्यू उसको पढ़ना है या दो घंटे तक कंटिन्यू उसको पढ़ना है, तो वो कभी नहीं पढ़ेगा। उसको एक टाइम पीरियड इस तरह बनाइए कि जैसे आधा घंटे के अंदर टॉपिक के ऊपर दीजिए कि इतना टाइम में तुम्हें इतना याद करना है, फिर तुम खेलो। तो इस तरह से बच्चा खेल खेल में इतनी अच्छी पढ़ाई करेगा और आप देखेंगे कि वास्तव में ये पढ़ाई कर रहा है बच्चा या आपकी बच्ची। तो इस तरह से आप ये सारे टिप्स अपना सकते हैं और लास्ट के वीक जो भी आपका उसका रिज़ल्ट रहता है उसमें से आप देखिए कि इसको कितना याद हुआ है और कितना नहीं। अगर उसको थोड़ा भी कुछ कमी रही है तो उसको आप साथ में बैठ के सुलझाइए, उसको सिखाइए, उसको याद कराइए, उससे रटना बिल्कुल मत सिखाइए, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, जब कुछ चीज रटते हैं तो रटा हुआ सिर्फ और सिर्फ थोड़ी देर के लिए याद रहता है, लेकिन अगर समझ के किया हुआ काम उसे हमेशा याद रहेगा। तो बच्चे को रटाइए मत, उसे याद करना सिखाइए, उसे बेसिक सिखाइए, उसे जड़ से पढ़ना सिखाइए कि इसका जैसे जड़ क्या है, उसके जैसे पॉइंट का पहला स्टार्टिंग कहाँ से, वो चीज आप उसको सिखाइए। उस पर बर्डन डालते डाले मत, उसको आराम से सॉफ्टली उसको हैंडल करिए। आप देखेंगे कि वो अच्छे से पढ़ रहा है। और नेक्स्ट टिप ये है कि कभी भी बच्चों को मारे नहीं पढ़ते टाइम, गुस्सा नहीं करे। अगर उस टाइम उसका पढ़ने का मन नहीं है तो उसके साथ आप थोड़ा खेल लीजिए या उसके हिसाब से उसको कार्टून देखने दीजिए, उसमें कोई बुराई नहीं है। ये सब चीज भी आप उसके साथ कर सकते हैं।
जब आप देखेंगे कि आपका बच्चा इस तरह से खेल खेल के पढ़ाई कर रहा है, थोड़ा ब्रेक लेके पढ़ाई कर रहा है तो आप खुद देखेंगे कि उसकी स्टडी में फोर्टी परसेंट के बजाय एट्टी परसेंट अच्छा रिज़ल्ट आपको मिलेगा और ये सारे टिप्स बहुत अच्छे हैं, आप ज़रूर एक बार इनको फॉलो करके देखिए। और अगर आपको मेरे ये सारे स्टडी tips पसंद आते हैं, क्योंकि मैं सेम ऐसे ही करती हूँ अपने बच्चे के साथ, मैं उसे थोड़ा थोड़ा बीच बीच में ब्रेक दे दे के पढ़ाती हूँ और जब लास्ट में मैं उसका एक पेपर लेती हूँ और उसका एक टाइम देती हूँ कि तू इतनी टाइम में मुझे ये करके बताएगा और जो चीज़ तुझे याद नहीं है, वो चीज़ मैं उसको याद करवा के फिर उस पेपर में करवाती हूँ। तो इस तरह अपने बच्चे के साथ एक अपनी पूरा अपना बैलेंस बनाइए कि हाँ मुझे बच्चे को किस तरह से पढ़ाना है और वो किस तरह से इसको पढ़ेगा। उसका मन हो तब आप लेके बैठ जाइए और आप पढ़ाइए और अपने मोबाइल को इनको सबको दूर रखिए। आप देखेंगे कि आपका बच्चा अच्छे से पढ़ रहा है। तो ये टिप्स अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ और प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए, शेयर करना मत भूलिए और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you so much.